उग्रवादी संगठन माववादी के नाम से धौस जमाकर सडक निर्मान एजनसी से रंगदारी मांगने के मामले में चंदवारा पुलिस ने नौ अपराधियों को हतियारों के साथ गिरफतार किया है बता दे कि चंदवारा थाना छेतर के बेंदी पंचायत के चोरी चटान से बोंगा दह भीतिया तक काली करन सडक निर्मान कार आया जा रहा था बीते दिनों अपराधियों ने सड़क कारे को रोक दिया था और निर्मान कारे में जुटे लोगों के साथ मार पीट कर समवेदक से रंगदारी के तौर पर 30 लाख की फिरोती की रकम मांगी गई थी मामले को लेकर समवेदक ने चंदवारा थाना में मामला दर्च कराया था जिसके बाद पुलिस हरकत में आई और खटना में शामिल लोगों को गिरफतार करने में काम्याबी हासिल हुई कोडर्मा से रितेश लुहानी की रिपोर्ट में एक टीम का गठन किया गया जिसमें ठाना परवारी और नए सब इस्पेक्टर लोग भी शामिल थे और तक्निकी साखा के लोग थे इसमें लगातार हमने गुप सुझना एक खटा किया तक्निकी सुझना एक खटा की और जिसके बदालत हमने एक छाहों मारी करके उस जफ्तार किया है जिसके पास से तीन भरडवा बंदू एक छेरोन का देशी पिस्तर चार जिंदा गोली और जिस मुवाइल से उनको थेट कॉल भी आया था वो भी बरामत किया जो मजदूर के पास से ही लूटा गया मुवाइल था और अन पांच मुवाइल भी इनके पास स एक लैंड बनाया गया जिसका हमने भाणडा फोड़ किया और सभी को जिफ्तारी करें किस अगुरवादी संगटन का नाम लेकर सावगाई किया यह संदीप यादों के नाम पे एक जो गुरवाद है महवादी है उनके नाम पे ही पैसा मांग कर रहे थे हाला कि उससे कोई स